नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ। अनेक रोगों का काल है मंजीठ। बहुत सारे रोगों को कर देता है जड़ से ख़त्म। मंजीठ के फ़ायदे, इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारी सभी वीडियो को हमारे मोबाइल ऐप crazy India को गूगल ऐप स्टोर से डाउनलोड करके भी देख सकते हैं और अपने लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। अब बात करते हैं अनेक रोगों का काल है मंजीठ। बहुत सारे रोगों को कर देता है जड़ से ख़त्म। मंजीठ को आयुर्वेद में बहुत अधिक महत्व दिया गया है। आयुर्वेद के अनुसार यह एक रामबाण ओषधि है। बहुत सारे रोगों को दूर करने में यह बहुत सक्षम है। यह दाद, खाज, खुजली, गुर्दे व पित्त की पथरी, चेहरे के दाग धब्बे, हड्डियों को मजबूत बनाती है। चूहे के काटने पर दस्त, सूजन, स्त्री रोग, नाखूनों के रोग आदि रोगों में रामबाण की तरह काम करता है मंजीठ। मंजीठ पाया कहाँ पर जाता है? मंजीठ पर्वतीय क्षेत्रों में पाया जाता है। इसके पत्ते झाड़ीनुमा होते हैं। इसकी जड़ें ज़मीन से दूर तक फैली हुई होती हैं। इसकी टहनियाँ काफ़ी लंबी, खुर्द व कठोर होती हैं। अगर हम इसकी टहनियों को तोड़कर देखते हैं तो यह जड़ की तरह ही अंदर से लाल निकलती है। मंजीठ का स्वाद, इसका रस मधुर, तीखा और कसैला होता है। मंजीठ का रंग, इसके फल का रंग काला व फूलों का रंग सफ़ेद होता है। मंजीठ का स्वभाव, स्वभाव में यह गर्म तासीर का होता है। इसके सेवन की मात्रा, इसकी जड़ का चूर्ण एक से तीन ग्राम और इसकी जड़ का काढ़ा तीस से पचास मिलीलीटर पिया जा सकता है। तो आइए जानते हैं मंजीठ के अनेक रोगों पर प्रयोग। पहला, चूहे के काटने पर मंजीठ। चंदन और मंजीठ की जड़ को लेकर इन्हें घी में घिसकर लेप बना लें। इस लेप को जहां पर चूहा काटा है उस स्थान पर लगाने से जहर का असर कम हो जाता है और बहुत अधिक फायदा मिलता है।
सूजन के लिए मंजीठ। मुलेठी और मंजीठ की जड़ को समान मात्रा में लेकर पानी के साथ पीस लें और पीसकर लेप बना लें। इस लेप को सूजन वाले स्थान पर लगाने से बहुत अधिक लाभ मिलता है। पथरी के लिए Manjeeth Manjishtha की जड़ का चूर्ण दो ग्राम पानी के साथ दिन में दो से तीन बार सेवन करने से कुछ ही दिनों में पथरी गलकर बाहर निकल जाती है। चेहरे के दाग धब्बों को दूर करने के लिए मंजीठ। चार चम्मच की मात्रा में मंजीठ की जड़ का काढ़ा कुछ दिन नियमित रूप से पीने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। मंजीठ की जड़ को शहद के साथ घिसकर दाग धब्बों पर लगाने से चेहरे पर निखार आता है और दाग धब्बे गायब हो जाते हैं। जले हुए घावों पर मंजीठ। चंदन और मंजीठ की जड़ को लेकर इन्हें घी में घिसकर लेप बना लें। इस लेप को जहाँ पर जला हुआ घाव है उस घाव पर लगाने से जलन कम होती है और घाव बहुत ही जल्दी भर जाता है। त्वचा के रोगों के लिए Manjeeth Manjishtha की जड़ को शहद के साथ घिसकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को त्वचा के रोगों पर लगाने से बहुत अधिक लाभ होता है। मासिक धर्म की गड़बड़ी के लिए मंजीठ। आधा चम्मच की मात्रा में मंजीठ की जड़ का चूर्ण सुबह शाम सेवन करने से मासिक धर्म की सभी प्रकार की गड़बड़ दूर हो जाती है। हड्डी के टूटने पर मंजीठ। महुए की छाल, मंजीठ की जड़ और इमली के पत्तों को बराबर मात्रा में लें। इन्हें बराबर मात्रा में लेकर पीस लें और इनका चूर्ण बना लें। उस चूर्ण को गुनगुना करके, पकाकर गुनगुना करके टूटी हुई हड्डी पर बांधने से लाभ होता है। गर्भधारण के लिए Manjeeth Manjeeth, मुलहठी, त्रिफला, खांड, कुठ, मेदा, महामेदा दूधी, खरेटी, असगंध की जड़, काकोली, हल्दी, अजमोद, लाल चंदन, दारू हल्दी सभी को बराबर मात्रा में 10-10 ग्राम की मात्रा में लेकर पानी में उबालें और इसके बाद गाय का दूध आठ किलो, गाय का घी दो किलो, सतवारी रस आठ किलो मिलाकर गर्म कर लें। फिर इसे 20 से 30 ग्राम की मात्रा में लेकर सेवन करने से बांझ स्त्री को भी पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। आमाशय के जख्म के लिए मंजीठ। मंजीठ के चूर्ण चूर्ण को एक से तीन ग्राम की मात्रा में लेकर रोजाना दिन में तीन बार सेवन करने से बहुत अधिक लाभ होता है। नाखून के रोगों के लिए Manjeeth Manjishtha का काढ़ा 20 से 40 मिलीलीटर की मात्रा में सेवन करने से नाखून की खुजली का रोग दूर होता है और उसमें बहुत अधिक फ़ायदा मिलता है। दाद के लिए Manjeeth Manjishtha को पीसकर शहद के साथ मिलाकर लगाने से सभी तरह के दाद दूर होते हैं और दाद खाज खुजली से हमें छुटकारा मिलता है। दस्त के लिए Manjeeth Manjishtha का चूर्ण एक से तीन ग्राम की मात्रा में लेकर हर रोज़ दिन में तीन बार सेवन करने से कितना भी पुराने से पुराना दर्द हो, सॉरी दस्त हो, दूर हो जाता है और आप जी सकते हैं हेल्दी जीवन। दोस्तों, मंजीठ अनेक रोगों पर भारी है। यह एक रामबाण बूटी है शरीर के लिए। दोस्तों, आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो, अनेक रोगों का काल है मंजीठ, बहुत सारे रोगों को कर देता है जड़ से खत्म Manjeeth के फायदे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल crazy India को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में जो ऊपर आई बटन दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक कर कर भी इससे रिलेटेड और वीडियो को देख सकते हैं और अपने लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप हमारी सभी वीडियो को एक स्थान पर ही देखना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल ऐप crazy India को डाउनलोड करके हमारी सभी वीडियो को एक ही स्थान पर देख सकते हैं और अपने लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।